दोस्तों ये है इस महीने की राशन के सामान की लिस्ट और मेरा राशन का सामान आ चुका है और मैं उन्हें डिब्बों में भर रही थी, तो मैंने सोचा कि चलो पहले किचन की क्लीनिंग कर ली जाए, क्योंकि यही वो जगह है जहाँ पे बनना है करवा चौथ के पूजन का सामान। तो ज़रूरी है कि पूजा का सामान जहाँ बनता है वो जगह बहुत साफ़ हो और इस वजह से मैंने पूरी ही किचन की क्लीनिंग की है, डस्टिंग की है और पेपर चेंज करके डिब्बों को अच्छे से साफ़ कर लिया है। दिवाली की सफाई होनी है अलग से, तो इसलिए मैंने ज़्यादा तामझाम नहीं किया है, सिंपली ऐसी क्लीनिंग की है, क्योंकि शाम को मुझे जाना है करवा चौथ की शॉपिंग के लिए भी। तो दोस्तों मैं फटाफट काम में लगी हुई हूँ और खाना मेरा बन चुका है, बस ये क्लीनिंग के बाद हम लोग रेडी होके निकल जाएंगे। तो यहाँ देख लेते हैं मेरी डस्टिंग एंड क्लीनिंग। दोस्तों मेरी क्लीनिंग यहाँ पे लगभग ख़त्म होने वाली है, बस अब इतना सा करने के बाद मॉपिंग और बच रही है। तो यहाँ पे मैंने मॉपिंग स्टार्ट कर दी है और किचन को क्लीन करने के बाद मुझे यहाँ पे थोड़ा सा सामान और लगाना है और बस देखिए मैंने सामान भी लगा दिया है दोस्तों। और अभी चार बज गए थे करीब, फिर शाम की चाय बना के रेडी होके निकलना है मार्केट के लिए और हम लोग जा रहे हैं पैदल। तो देखिए फाइनली मेरी किचन हो चुकी है अरेंज और अब काफ़ी अच्छी दिख रही है दोस्तों। हम निकल चुके हैं मार्केट, यहाँ पर काफ़ी अच्छा मार्केट है और बहुत बढ़िया मार्केट लगा मुझे यहाँ का, चीज़ें भी अच्छी मिल जाती हैं। और ये बाबू अपनी बुआ के संग कर रहे हैं मस्ती। दोस्तों ये शॉप है जहाँ से मम्मी जी हमेशा साड़ियाँ लेती हैं, पर मुझे कुछ ज़्यादा पसंद नहीं आ रहा था, कलेक्शन अच्छा था पर फिर भी। और हम ये रास्ते में जा रहे थे तो एक मंदिर था बिहारी जी का, हम लोग यहाँ पर आ गए, काफ़ी अच्छा मंदिर था। आंगन में यज्ञशाला थी और आजू-बाजू पेड़ थे और देखिए बिहारी जी के दर्शन करके तो और भी अच्छा लगा, काफ़ी सुंदर प्रतिमा थी और हम लोग देख के ना एकदम मैं तो सरप्राइज हो गई थी, बहुत ही स्टनिंग लग रहे थे भगवान। अगर आप कभी दतिया आते हैं तो ये मंदिर ज़रूर घूमिएगा दोस्तों। और यहाँ हम आ गए हैं, ये शॉप जो दिख रहे हैं ना आप, ये मेरी फेवरेट शॉप है दतिया की। मुझे यहाँ का कलेक्शन बहुत अच्छा लगता है और हमेशा मैं यहीं से शॉपिंग करती हूँ, तो मुझे लगा कि चलो यहाँ पे भी देख लेते हैं।
तो काफ़ी अच्छे रेंज में अच्छी साड़ियाँ दिखाई हैं इन्होंने। अब मुझे नहीं पता महंगी है सस्ती है, पर मुझे अच्छी लगेगी तो मैं ले लूँगी डेफिनेटली। और दोस्तों मैं ट्राई भी कर रही थी कुछ साड़ियों को, ये देख रही थी मैं काफ़ी कलेक्शन, इनके पास लहंगे भी हैं और साड़ी की भी, भी कई सारी वैरायटीज़ हैं। देखिए ये साड़ी मैंने मुझे पसंद आ रही थी, ये काफ़ी अच्छी है और ये भी मुझे पसंद आई थी। और मैं सर पे पल्लू रख के देख रही थी कि कैसी लगूंगी, क्योंकि यहाँ सर पे पल्लू रखना ज़रूरी होता है। तो दोस्तों साड़ी खरीदने के बाद हम पहुँच गए थे बैंगल्स की शॉप पर। यहाँ पर हमने बैंगल्स मैच कराए मम्मी जी के लिए और मेरे लिए, दोनों के लिए। ये काफ़ी अच्छी शॉप है। यहाँ पर इन्होंने कहा कि हमारे पास सौ रुपये से लेके साढ़े तीन हज़ार रुपये तक के बैंगल्स आपको मिल जाएंगे। कलेक्शन अच्छा था और वाकई में बहुत अच्छा था। हम लोगों ने ज़्यादा देखा नहीं क्योंकि रात हो रही थी, घर पहुंचना था और खाने की भी तैयारी करनी थी, तो इस वजह से हम लोग जल्दी जल्दी कर रहे थे अपना काम, फटाफट शॉपिंग कर रहे थे। और दोस्तों बैंगल्स ख़रीदने के बाद हम पहुंच गए थे यहाँ। ये रोड साइड में एक शॉप थी, काफ़ी अच्छा मतलब शॉप लगा मुझे ये, और इनका कलेक्शन भी अच्छा था। देखिए मुझे तो बहुत ही बढ़िया लगा। और मेरे का मतलब मैं इस दुकान पर ऐसे रुक गई थी ना कि मेरे को आगे जाने का बिल्कुल मन नहीं हो रहा था। ऐसा लग रहा था कि इसकी पूरी दुकान में चोरी कर लूँ, डाका डाल लूँ, क्योंकि इनके पास भी काफ़ी अच्छा रेंज था। फोर्टी रुपीज़ से लेकर इनके पास सा मतलब साढ़े तीन सौ रुपये, थ्री फिफ्टी तक का कलेक्शन था और काफ़ी अच्छा लगा मुझे। बहुत प्यारी प्यारी छोटी छोटी झुमकियाँ थी और हुप्स भी थे, सारे उनके पास अच्छा कलेक्शन है, इंडियन वेस्टर्न दोनों टाइप का बहुत बढ़िया रहा लगा मुझे। देखिए आप भी देख लीजिए। और मैं तो देखती ही रह गई, मेरे को बिल्कुल मन नहीं था घर आने का, ऐसा लग रहा था यहीं बैठ जाती हूँ और सारे एक एक ट्राई करती रहती हूँ। तो दोस्तों इस तरह हमारी शॉपिंग हो गई है फाइनली। आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। कमेंट बॉक्स में कीजिएगा कमेंट, मुझे रहेगा इंतज़ार आपके कमेंट का दोस्तों। और इसी के संग हम जब रास्ते में जा रहे थे ना तो हमें और भी चीज़ें दिखी, हम लोगों ने बहुत एंजॉय की शॉपिंग। और यहाँ हम लोग देखने लगे shakar ke karwe, क्योंकि हमारे यहाँ ये भी ज़रूरी होता है ख़रीदना। बुंदेलखंड में ये चलते हैं, भोपाल में इनका इतना चलन नहीं है। और ये एक शॉप देखी हमने जहाँ पे इनको बनाया जा रहा था। ये आंटी जो है सांचे तैयार कर रही थी टेप से चिपका कर। और देखिए यहाँ पे चाशनी को गर्म करके और थोड़ा हल्का सा ठंडा करके उनको सांचों में भर रहे थे यहाँ पे छान कर इस तरह से। और फिर जब वो टोटली ठंडे हो जा रहे थे, जम जा रहे थे, तो वो आंटी उनका सांचा खोल दे रही थी। तो इस तरह से इनकी प्रोसेस है बनाने की। मैंने पहली बार देखी तो मैंने शूट कर लिया, मुझे लगा आपके संग भी शेयर कर लेती हूँ। और दोस्तों आपको कैसा लगा मेरा ये ब्लॉग आप ज़रूर बताइएगा और इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा अदर लोगों के संग भी। और मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। Thank you.